Hey viewers, welcome to my channel LiLi's world. आज मैं आपके साथ जिमीकंद की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये सब्ज़ी दिवाली पे तो बनती ही बनती है, इसे हम ऐसे भी बना के खा सकते हैं, तो बहुत ही टेस्टी और यमी बनती है। तो मैंने आज ये सब मसालों के साथ बनाई है। मैं क्या एक फिर कभी दोबारा इसे बिना प्याज और लहसुन के भी इसको बनाऊंगी मैं। तो ये मैंने जिमीकंद ले लिया है, इसको कट करना है हमें और पील ऑफ करके। तो बिफ़ोर पीलिंग और ये काटने से पहले हमें क्या करना होगा कि अपने हाथों में थोड़ा सा तेल लगाना होगा, क्योंकि इससे कभी-कभार खुजली हो जाती है हाथों में। तो इसको फिर हम अच्छे से काट लेंगे और छील लेंगे। अब डिपेंड करता है आप पहले काट लें पीसेस या पहले छील लें। तो इसको छील के और फिर इसके पीसेस कर लेंगे हम, लाइक टू टू इंच के पीसेस कर लेंगे और उसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। ये इस तरह मैंने सारा इसका छिलका निकाल दिया है और फिर उसको मैंने कट कर लिया है। ये इसी तरह आप भी कर लें और फिर इसे बॉईल कर लेंगे हम, या अगर आप बॉईल ना करें तो इसे आप कुकर में सीटी भी लगा सकते हैं। तो इस तरह करके ये सारा मेरा जिमीकंद कट गया है पीसेस में। अब मैं इसे वॉश करके बॉईल कर लूँगी। तो बॉईल करने के लिए मैंने एक पैन लिया है, उसमें ये सारा आ, मैंने पीसेस ट्रांसफ़र कर दिए हैं। इसमें मैं पानी ऐड करूँगी, नमक और हल्दी पाउडर ऐड करके इसे बॉईल करूँगी। दस से पंद्रह मिनट लगे, टाइम थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है, तो डिपेंड करेगा। फिर अगर आप चाहें तो इसे कुकर में भी गला सकते हैं। तो कुकर में भी सेम ही करना है, पानी डालना है और ये पीसेस और हल्दी और नमक डाल के विसल दे लेंगे हम दो से तीन। तो इस तरह ये हमारा कुक हो जाएगा। और जब ये हमें लगेगा कि 50% डन हो गया तो इसको हम छान लेंगे एक छन्नी की हेल्प से और निकाल लेंगे एक प्लेट में। फिर इसे हम सबको फ्राई करेंगे। ऑयल आप डिपेंड करता है, आप थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं, ज़्यादा तेल में हम फ्राई कर सकते हैं इसे। तो ये मैंने ऑयल ले लिया है और इसे इसमें मैं फ्राई करूँगी। इसे हमें इतना फ्राई करना है कि इनका कलर चेंज हो जाए golden ब्राउन तक, तो उस स्टेज तक हम इसे फ्राई करेंगे। पलट पलट कर हमें फ्राई करना पड़ेगा, हर तरफ से इसका कलर चेंज हो जाए। आ, तो अभी ये थोड़ा टाइम लगेगा इसको होने में, तकरीबन दस मिनट लग जाएंगे। तो फ्राई करने के बाद में इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और फिर जो ये ऑयल है हमारा, ये हम कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसी ऑयल में हम अब ग्रेवी बनाएंगे। तो ये मैंने ऑयल ट्रांसफ़र कर दिया है। अगर आपका ऑयल ज़्यादा हो रहा है तो आप कम कर दीजिएगा और कम है तो इसे बढ़ा लीजिएगा। ये फिर इसके बाद में मसाले लिए, नमक है, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्च, और ये इधर आ, मैंने प्याज ली है ग्रेटेड करी हुई, और हरी मिर्च ली है और लहसुन अदरक का पेस्ट। फिर इसके बाद ज़ीरा है ये, और बड़ी बड़ी इलायची और लौंग और काली मिर्च। ये दही फेंटा हुआ ले लिया। इसके अलावा हम टमाटर का पेस्ट भी ऐड करेंगे इसमें।
अब हम करेंगे क्या कि हमारी जो कढ़ाई में तेल गरम है उसमें ज़ीरा और बड़ी इलायची और खड़े मसाले जो भी थे वो सब ऐड कर देंगे। उन्हें सौटे करके फिर उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे और फिर उसे थोड़ा सा सौटे कर लेंगे और फिर इसमें प्याज ऐड कर देंगे और हरी मिर्च। इसे डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे, एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। कुक करने के बाद में जो हमारा ड्राई मसाला पाउडर है, पाउडर फॉर्म का, वो हम इसमें ऐड कर देंगे, हल्दी मिर्च और धनिया, ये सब ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर उसके बाद में इसमें हम टोमेटो पेस्ट ऐड कर देंगे। टोमेटो पेस्ट ऐड करने के बाद में इसे एक से दो मिनट के लिए हम कुक करेंगे। यहाँ मैंने लाल मिर्च कश्मीरी वाली पाउडर ऐड कर लिया है कलर के लिए, ये ऑप्शनल है, अगर नहीं है तो नहीं ऐड करें। और फिर इसके बाद में इसे हम मिक्स करेंगे, तकरीबन तीन से चार मिनट पकाएंगे। और फिर इसके बाद में
जो हमारा फेंटा हुआ दही है वो ऐड कर देंगे इसे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे एक से दो मिनट के लिए और फिर इसे हम कवर कर देंगे। कवर करके इसे हम कुक करेंगे जब तक कि इसमें ऑयल सेपरेट होने लगेगा उस स्टेज तक हम इसे कुक करेंगे। तो अब ये हमारा ऑयल सेपरेट हो गया है, तो जो हम हमारी फ्राइड जिमीकंद है वो ऐड कर देंगे और नमक ऐड कर देंगे इसमें। इसके बाद में इसमें पानी ऐड करेंगे और पानी ऐड करके एक बार मिक्स करके इसे कवर करके फिर कुक करेंगे कि जो भी हमारी अब ये सब्ज़ी में टेंडरनेस रह गई वो सब हो जाए, ये गल जाए अच्छे से। तो ये तकरीबन पाँच से दस मिनट लगेगा ये एक प्रोसेस होने में और फिर इसके बाद में ये कुक हो जाएगी। इसमें पानी हम according to the gravy consistency adjust कर सकते हैं। अगर ज़्यादा थिक ग्रेवी चाहिए तो कम पानी ऐड करेंगे और ज़्यादा पतली रखनी ग्रेवी तो थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड करेंगे। और इसे बीच में चेक कर लेंगे कि ये गल गया है कि नहीं गला है। आ, तो ये यहाँ पे गल गया है। इसके बाद में इसे थोड़ा सा और कुक करेंगे एक दो मिनट के लिए। थोड़ा मैंने पानी ऐड करा है, मुझे इसमें कंसिस्टेंसी कम लग रही थी। फिर इसके बाद में भी मैंने इसमें हरा धनिया चॉप करा हुआ ऐड कर दिया है और ये हमारी सब्ज़ी रेडी है जिमीकंद की। इसे आप रोटी, चपाती, नान के साथ सर्व करें या फिर राइस के साथ सर्व करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इट्स फ्री ऑफ कॉस्ट। और इसको लाइक करिए, शेयर करिए। Thanks for watching my video.